लोकसभा चुनाव का मैदान सज गया है और जीत हासिल करने के लिए पार्टियां पूरा दमखम लगा रही हैं। वहीं इस चुनावी रण में नेताओं के अलग अलग बयान भी सामने आ रहे हैं। बारामती सीट पर पवार परिवार से ननद और भाभी आमने सामने हैं। एनडीए से अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार प्रत्याशी हैं, तो उनके सामने ननद और शरद पवार की बेटी सुप्रिया सुले इंडिया अलायंस के कैंडिडेट हैं। हमारे सहयोगी समीर ने सुप्रिया सुले से बातचीत की, जहां उन्होंने कई मुद्दों पर अपने विचार रखे।
बात हमेशा चलती कि पवार वर्सेस पवार, ऐसे में कितना कठिन है इमोशनल तौर पे, कितना कठिन?
वेल, इमोशंस तो टाइम हील्स एवरीथिंग, और ये हुए छः महीने, आठ नौ महीने होंगे अभी। सो क्लियरली घाव तो रह गए, लेकिन life is to go on because जिम्मेदारी अब बदल गई है। और जिम्मेदारी जब पड़ती है तो जो विश्वास आप देख रहे थे पूरे, जब मैं घूमती हूँ जिस विश्वास से प्यार से लोग हमारे साथ खड़े हैं, तो उनके लिए तो लड़ना पड़ेगा।
जब उन्हें आप सुनेत्रा पवार को जब आप घूमते हुए देखती हैं, प्रचार कर रही हैं, आप नोटिस कर रही होंगे, उनके मुद्दे नोटिस कर रही होंगे, तो क्या लगता है?
नहीं, मैं नहीं फॉलो करती, मैं मेरे काम में इतने फंसी रहती हूँ तो क्या, लेकिन दूसरे के घर में नहीं झांकती।
आपके प्रतिद्वंदी हैं
और मुझे इस देश के कोर इश्यूज क्या है वो पता है। मेरी लड़ाई उनसे बिल्कुल है ही नहीं। मेरी लड़ाई ये जो गलत नीतियाँ केंद्र सरकार की है उसके खिलाफ है। मैं इंडिविजुअल किसी के साथ कभी भी नहीं लड़ती।
पवार वर्सेस पवार, हर कहीं इस बात की चर्चा होती है। ऐसे में घर पूरा आपके साथ, यानी कि पवार परिवार आपके साथ है, किस तरीके से आप देखते हैं कि पवार का ये जो पवार पूरे फैमिली का सपोर्ट होना कितना आपको बूस्ट करता है?
नहीं, मेरे लिए मेरी फैमिली बहुत मायने रखती है, लेकिन मेरे निर्वाचन क्षेत्र के लोग भी बहुत मायने रखते हैं। आज भी जरूर काफ़ी लोग अजीत पवार जी के साथ गए होंगे, लेकिन उनके घर के मेरे रिश्ते आज भी कायम हैं। हर जगह मुझे शादी में मिलते हैं, उनकी बीवियाँ बच्चे जब मुझे शादी में मिलते हैं, घर से खाना भी मुझे आज भी भेजते हैं। तो ज़रूर वो अजीत पवार के साथ पॉलिटिकली है, लेकिन बहुत सारी फैमिलीज ऐसी भी है जो दिल से मेरे साथ है आज भी।
अजीत पवार ने बारामती में एक सभा के दौरान कहा कि उन्नीस सौ इक्यानवे के चुनाव में यानी कि अजीत पवार को लोगों ने लोकसभा में भेजा, उसके बाद पवार साहब को भेजा, फिर आपको भेजा और अब बारी है बहू को भेजने की, तो जिम्मेदारी निभा दीजिए ताकि सब खुश हो जाए और आप लोग भी खुश हो जाए।
ये वे क्या कहूँ मैं, ये कोई घर की बात नहीं है, ये देश की सेवा की बात है। किसान के प्यास को पैसा नहीं मिल रहा है, दूध शहर में महंगा हो रहा है और गांव में उसको पैसा नहीं मिल रहा है। इस देश में भ्रष्टाचार बढ़ रहा है। तो ये आप और मेरी बात नहीं है, ना किसी को खुश करने की बात है, ये देश की सेवा करने की बात है।
सुप्रिया जी, मैं एक सवाल पे इसलिए दोबारा लौटता हूँ क्योंकि थोड़ी देर पहले हमेशा सभाओं में अजीत पवार शरद पवार के उम्र का हमेशा जिक्र करते थे। अब वो कहना है कि आपने कभी मुझे जिताया, उसके बाद मेरे पिताजी को जिताया, अब पवार साहब को पिताजी करके वो उल्लेख करते हैं, बहन में के आपका उल्लेख करते हैं। ये इमोशनल कार्ड है या फैक्ट्स रखते हैं?
अभी उन्हीं से पूछिए, दोनों भाषण उन्हीं के हैं, तो आप उन्हीं से पूछ लीजिए दोनों भाषण।
नहीं, इसलिए सवाल है कि आप प्रतिद्वंदी किसी समय घर में थे, आज प्रतिद्वंदी के रूप में खड़े हैं जनता के सामने।
मैं उनको प्रतिद्वंदी समझती ही नहीं। मेरी लड़ाई इस देश की सेवा के लिए है, अन्याय के खिलाफ है, महंगाई के खिलाफ है, बेरोजगारी के खिलाफ है, भ्रष्टाचार के खिलाफ है। तो मेरा आइडियोलॉजिकल और मेरा एजेंडा पूरा क्लियर है मेरे लिए, और इस देश की सेवा करने के लिए और मैं अच्छी पॉलिसी और एक अच्छे बदलाव के लिए मैं राजनीति में आई हूँ।